हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपनी YouTube channel ABC classes by Rajan Verma. काफ़ी दिनों के बाद मैं कोई वीडियो लेकर आ रहा हूँ, ठीक है। काफ़ी दिनों से तबीयत ही नहीं सही थी। इस समय बहुत ज़्यादा वायरल फीवर चल रहा है, कोल्ड मतलब खांसी हो रही है, ये सब बहुत ज़्यादा हो रहा है, बहुत से लोगों को हो रहा है, तो ख्याल रखिए आप सभी लोग अपना। चलिए बात करते हैं उत्तर प्रदेश पुलिस रेडियो संवर्ग के बारे में, ठीक है। देखिए, एक टॉपिक तो मैंने ये लिखा है बीटेक वर्सेस डिप्लोमा, जिस पे मैं बात नहीं करना चाहता, लेकिन इस पे मैं कुछ कहना चाहता हूँ, ठीक है। छोटी सी अपडेट, आप सभी लोग परेशान हैं कि सर रिजल्ट कब आएगा एंड फिजिकल कब होगा, ठीक है। आप सभी को पता है कि अब आपका क्या चल रहा है, मार्च चल रहा है और मार्च में ही आचार संहिता लगने वाली है, ठीक है। सुनने में आ रहा है कि पंद्रह तक लग जाएगा, पंद्रह मार्च तक। आज मैंने अभी अपडेट देखी नहीं है, लेकिन पंद्रह मार्च तक आचार संहिता लग जाएगा, ठीक है, थोड़ा बहुत आगे पीछे। अब आचार संहिता लग जाएगा, इसके पहले आचार संहिता लगने से पहले ही पुलिस पुलिस सिस्टम में क्या होता है, बहुत बहुत ढेर सारी तैयारियां करनी होती हैं। जैसे कि मान लेते हैं एक ये एक जिला है, ठीक है, कोई जिला है और ये दूसरा कोई जिला है, ठीक है। यहाँ पर जो पुलिस बल है, पुलिस बल की जो क्षमता है वो पहले से बहुत कम है, और यहाँ पर जो है, यहाँ पर थोड़ी सी ज़्यादा है, ठीक है ना, थोड़ी सी ज़्यादा है। वैसे पुलिस बल जो है हर ज़िले में कम ही है, लेकिन कहीं पर बहुत कम है, कहीं पर थोड़ी सी कम है, ठीक है। तो क्या होता है, यहाँ की पुलिस को यहाँ बुलाया जाता है, ये सब चलता है, ठीक है, आचार संहिता में, ठीक है। पुलिस को इधर से उधर भी किया जाता है, बहुत ढेर सारी तैयारियां करनी होती हैं। तो ये ऐसा नहीं है कि आचार संहिता लगने के बाद होता है, ये सब पहले से होता है। और अभी आपको आपको पता ही है कि कांस्टेबल का पेपर लीक होने के बाद सख्त कार्रवाई करते हुए रेणुका मिश्रा, ठीक है, उनको रेणुका मिश्रा जी को अभी यहाँ से हटा दिया गया है भर्ती बोर्ड से, ठीक है। तो अपडेट की बात करें तो आप सभी को भी ये आइडिया लग गया होगा कि फिजिकल एंड रिजल्ट, ठीक है। तो पहले फिजिकल की बात करें तो ये कब हो सकता है, तो ये सिंपल सी बात है, ये अब आपका आफ्टर इलेक्शन ही होगा। आफ्टर इलेक्शन, इलेक्शन के पहले कुछ नहीं होने वाला, इलेक्शन के बाद ही होगा, ठीक है, इलेक्शन के बाद ही होगा। और अब दूसरी बात करें रिजल्ट के बारे में, तो जैसा कि आप सभी ने देखा, एक सेकेंड, आप सभी ने जैसा देखा कि अभी तक खैर रिवाइज आंसर की आएगी नहीं, सीधा रिजल्ट ही आएगा, ठीक है। तो रिजल्ट हो सकता है अनाउंस कर दें, लेकिन इसकी भी चांसेस बहुत कम है, ठीक है, रिजल्ट भी आने की चांसेस बहुत कम है। ये पूरा का पूरा प्रोसेस जो अब है वो आप <coughs> सॉरी, फिजिकल इलेक्शन के बाद ही होगा। रिजल्ट बीच में आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है, बहुत ज़्यादा बच्चे हैं नहीं तो हो सकता है आ जाए, लेकिन उम्मीद बहुत कम है, ठीक है। अब ये चीज़ आपको क्लियर हो गया। अब बहुत ज़्यादा बच्चे परेशान हैं बीटेक वाले कि वो रनिंग करते रहें या ना करें, ठीक है, रनिंग करते रहें या ना करें। डिप्लोमा वाले बच्चों के लिए तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं बस इतनी सी बात कहना चाहता हूँ, ठीक है, मैं कोई प्रूफ नहीं देना चाहता, ना ही मेरे पास कोई प्रूफ है। मैं इस पे अभी बहुत ज़्यादा माथापच्ची करना ही नहीं चाहता हूँ, ठीक है ना, कि इस पे बहुत ज़्यादा क्या करूँ, उसको एनालिसिस करूँ, रिसर्च करूँ, कैसे क्या है, ठीक है। सिंपल सी बात है, अगर मुझे पता है कि बीटेक एलिजिबल है, मुझे पता है, मैंने आपको यकीन भी दिलाया है कि बीटेक एलिजिबल है, तो इसके लिए फिर मैं क्यों ही अलग से इतना ढेर सारा उस पर मेहनत करूं, <coughs> ठीक है। बहुत से बच्चे परेशान हैं, बहुत बच्चों ने मैसेज किया मेरे पास, ठीक है, तो इस पे मैं कुछ कहना नहीं चाहता, बस इतना कहना चाहता हूं बीटेक एलिजिबल है, ठीक है। जिसको बुरा लग रहा है, बुरा केवल इनको लगेगा, ठीक है, यही अभी गलत कमेंट करेंगे कि तुमको कुछ नहीं पता है, ये नहीं पता है। तो देखिए यहां पर मैं किसी को बुरा भला नहीं कह रहा हूं, मैं बस ये कह रहा हूं मुझे पता है कि बीटेक एलिजिबल है, ठीक है, भर्ती बोर्ड को भी पता है कि बीटेक एलिजिबल है, ठीक है ना। बाकी इस पे मैं ज़्यादा कुछ कहना ही नहीं चाहता हूँ, और भी बातें हैं लेकिन कहने का कोई मतलब नहीं है। बीटेक वालों को बस इतना ही समझना है वो एलिजिबल है, ज़्यादा इसके लिए परेशान ना हो। एक छोटी सी बात और कहना चाहेंगे, मान लीजिए मान लीजिए कि आप डिप्लोमा वाले हैं, ठीक है ना, मान लीजिए कि आप डिप्लोमा वाले हैं और आप एक कोर्ट केस करना चाहते हैं, कोर्ट केस करना चाहते हैं कि आ, कि रिजल्ट से पहले ही, कि रिजल्ट से पहले, ठीक है, रिजल्ट से पहले, और या फिर आप कह सकते हो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से पहले बीटेक वालों को बाहर कर दो, ठीक है, बीटेक वालों को बाहर कर दो। आप ऐसा कोर्ट केस करना चाहते हैं, अगर आप करना चाहते हैं, आप ये बताइए आप ये कोर्ट केस कर कैसे सकते हैं, आप किस बेसिस पे करेंगे? कोर्ट केस तो तब होता है ना जब आपके पास कोई पॉइंट हो। कहने का मतलब भर्ती बोर्ड, भर्ती बोर्ड अभी बीटेक वाले को अंदर लेगी या बाहर करेगी, इसका डिसीजन तो हुआ ही नहीं है। तो आप पहले से ही कोर्ट केस क्या करोगे कि बीटेक को बाहर करो, क्या पता भर्ती बोर्ड पहले से ही बाहर कर रही हो। तो जब भर्ती बोर्ड <coughs> मैंने बताया जैसा कि तबीयत नहीं ठीक है, <coughs> सॉरी, जब भर्ती बोर्ड बीटेक वालों को अंदर कर लेगी, बीटेक वालों को ले लेगी, बीटेक वालों को पास कर देगी, ठीक है, उसके बाद डिप्लोमा वालों को दिक्कत होगा, फिर आप कोर्ट केस कर सकते हैं कि ऐसा ऐसा है। पहले से क्यों कर रहे हैं और पहले से कैसे करेंगे, पहले से क्या बेस लगाएंगे, एक आधार होना चाहिए ना। क्या मतलब है आप कोर्ट केस करने जाओ और इतना पैसा वैसा जो भी है सब क्या हो, बर्बाद हो जाए, खारिज कर दिया जाए कि भैया कोई मतलब ही नहीं है आपकी कोर्ट केस का, है ना, सुना ही ना जाए, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब है ज़्यादा परेशान मत होइए, डिप्लोमा वाले भी परेशान मत होइए, ठीक है। आपको कोर्ट केस करना है तो पहले एक आपके पास वैलिड पॉइंट होना चाहिए कि बीटेक को पास क्यों किया गया है, बीटेक को बाहर करो, तब आप कोर्ट केस करो। मैं आपको बस समझा रहा हूँ, बाकी आपकी मर्जी, आप जो करना चाहे करें, ठीक है। और बाकी बीटेक वाले बच्चे बिल्कुल भी परेशान ना हो, बीटेक एलिजिबल है, ठीक है ना। और यहाँ पे और कोई अपडेट ऐसी है नहीं, ठीक है। तो बस आगे आपको जो भी तैयारी करनी है, आगे आपके पास Junior Assistant है, खैर इसमें भी अभी बहुत टाइम लगना है, इलेक्शन के बाद ही सारा काम होगा, ठीक है ना। तो बस ये सारी चीज़ें हैं। नेक्स्ट वीडियो में एपीएस के बारे में अपडेट देने वाला हूँ, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, क्योंकि मैं जो भी अपडेट देता हूँ ऑथेंटिक रहता है, सही रहता है, ठीक है। Thank you so much, bye bye, take care. और प्लीज़ मैंने कभी किसी का बुरा नहीं चाहा है, ठीक है, <coughs> बस जो सही है उतना ही कहना चाहता हूँ, ठीक है ना। अपना ख्याल रखिएगा और आगे मेहनत करते रहिए, जल्द ही आप कहीं ना कहीं सिलेक्ट हो जाएंगे। Thank you so much.